Hello guys, welcome back. तो फाइनली आपकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और choice filling थी UGMAC की, वो अब ऑप्शन अवेलेबल है और अब जो है आप उसे choice filling कर सकते हो गाइस। तो ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है B C C board dot Bihar dot G O V dot in. तो गाइस, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले क्लिक करना है online application portal of under graduate medical admission counselling, यहाँ पर क्लिक करना है गाइस। तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो एक पेज ओपन हो जाएगी। यहाँ पर इस पेज में आपको सबसे ऊपर में यहाँ लिखी हुई है online counselling portal of U G M S C 2020, तो यहाँ पर आपको क्लिक करनी है उसके बाद। ओके, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी B C E C E admissions dot N I C dot in. Okay, तो यहाँ पर हम जब इस पेज में नीचे आएंगे तो हमें यहाँ पर दो ऑप्शन दिख दिख जाएगी। यहाँ पे नोटिस है एक, एक है यहाँ पे registration and choice filling for U G M S C 2020। Okay, तो हमें यहाँ पर क्लिक करना है गाइज। तो हमने क्लिक किया रजिस्ट्रेशन एंड choice filling पर, तो ये वाला पेज ओपन हो गया है गाइज। तो आप, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करना है गाइज। तो न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना होगा आपको, न्यू रजिस्ट्रेशन वाले इस कॉलम पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी आ जाएगी सेकंड नंबर में under graduate medical admission counselling, तो इस पर आपको क्लिक करना है गाइज। तो इस पर आपने क्लिक किया। इस, उसके अलावा गाइज यहाँ फॉर्म फिलअप करने से पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस भी दिए गए हैं, आप इन इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लेना गाइज। उसके बाद I agree पर क्लिक करना। ओके, I agree पर क्लिक करने के बाद क्लिक here to proceed पर क्लिक करना, तो आपके सामने ये वाली पेज ओपन हो जाएगी गाइज। तो इस पेज में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले UGMAC की आईडी है, यानी कि जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था पहली बार तो उसकी जो आईडी मिली थी वो आईडी आपको यहाँ पर इनपुट करनी है। उसके बाद नीट रोल नंबर लिखना है यहाँ पे, date of birth, security code ये आपको डालना है। उसके बाद सबमिट पर आपको क्लिक करना है। तो गाइस सारा इन्फॉर्मेशन, सारा डाटा फिलअप करने के बाद जो है आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी का ऑप्शन आएगा, तो आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपकी ओटीपी जो आएगी यहाँ पर आपको ओटीपी इंटर करनी है। ओके, ओटीपी जो है आपके मोबाइल नंबर पर आएगी और ईमेल पर आएगी गाइस। ओटीपी इनपुट करने के बाद गाइस आपको वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। ओके, उसके बाद क्या हो जाएगा, आपकी कैंडिडेट्स की जो डिटेल है वो पूरा डिटेल आपके सामने आ जाएगा गाइस। उसके बाद गाइज आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी आपकी दिखेगी और यहाँ पर आप पासवर्ड जो है चेंज कर सकते हो। यहाँ पर आप पासवर्ड डालना, जो पासवर्ड आपको डालना हो, और यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड फिर से डालना वही पासवर्ड, और ये सिक्योरिटी कोड, ये कैप्चा एंटर करना है आपको, फिर सबमिट कर देना, तो आपकी पासवर्ड जो है चेंज हो जाएगी और लॉगिन आईडी जो है आपकी यही आईडी होगी। और इस लॉगिन आईडी को आप याद रखना गाइज, जब भी लॉगिन करोगे तो लॉगिन आईडी यही डालना और पासवर्ड जो है जो आप अभी सेट कर रहे होगे उस पासवर्ड को डालना।
सो गाइज उसके बाद क्या होगी कि आपकी ये वाली पेज ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लिखे गए हैं। You are suggested to recheck your registration details, आप अपने रजिस्ट्रेशन डिटेल्स को फिर से चेक कर लीजिएगा। उसके बाद है you can fill your choices through fill choices. Fill choices का जो ऑप्शन होगा उस पर क्लिक करके आप चॉइसेस को फिल कर सकते हैं। And after selecting the college और branch from left screen press add button. जब आप सेलेक्ट करोगे कॉलेज या ब्रांच, उसके बाद आपको क्या करना है, ऐड बटन पर क्लिक करना है और चॉइसेस को आप अप या डाउन मूव भी कर सकते हैं एरो का बटन को यूज करके, और स्वैप कर सकते हैं चॉइसेस को, एक दो चॉइसेस को आपस में स्वैप कर सकते हो। उसके बाद क्या कर सकते हैं, उसे सेव कर लेंगे तो आपकी क्या हो जाएगी, वो चॉइसेस सेव हो जा हो जाएगी guys. You can fill as many choices as you want, आप जितना भी चॉइसेस है सारा फिल कर सकते हैं, जितनी भी चाहें उतना फिल कर सक फिल कर सकते हैं guys. Through fill choices option you can see your filled choices and also lock और अनलॉक चॉइसेस। तो आप अपने चॉइसेस को फिल करने के बाद उसे लॉक कर सकते हैं और फिर उसे अनलॉक भी कर सकते हैं गाइज। उसके अलावा यहाँ पर एक एडिशनल एडवाइस दिया गया है आपको कि आप जो है जब भी लॉगिन करेंगे तो उस समय क्या करना है, आपको विंडो को बार बार क्लोज कर देना है। You are advise to close the window browser whenever you log out from the system after completing your activity. यानी कि जब भी आप पेज खोलोगे ना रजिस्ट्रेशन वाला, तो उस पेज में आपको चॉइस फिल फिल करने के बाद उस पेज में जब आप लॉग आउट करोगे तो उस विंडो को, पूरी विंडो को आप क्लोज कर देना गाइज। ओके, तो उसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले पेज में आप देख सकते हैं जब आप लॉगिन करोगे तो आपके सामने इस तरह की पेज ओपन होगी और इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है choice filling. ओके, और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डिटेल्स है, आप इस पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन डिटेल्स को चेक कर सकते हो गाइज। तो गाइज उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर choice filling पे क्लिक करना है। choice filling पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर आएगी ऑप्शन फिल चॉइसेस की, तो फिल चॉइसेस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक पेज ओपन हो जाएगी जहाँ पर आप चॉइस फिल कर सकते हो गाइज। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास है institute type, edit your field choices, institute wise filter और कोर्स वाइज फिल्टर। तो ये सारी चीज़ें हैं आपके सामने। सो यहाँ पे इंस्टीट्यूट टाइप में क्या है गाइज कि आप अगर इस पर क्लिक करके प्राइवेट सेलेक्ट करोगे तो आपको सारी प्राइवेट कॉलेज शो करेंगी और अगर गवर्नमेंट सेलेक्ट करोगे तो सारी गवर्नमेंट कॉलेजेस शो करेंगी गाइज। इंस्टीट्यूट वाइज फिल्टर है तो यहाँ पर आप किसी पार्टिकुलर इंस्टीट्यूट की अगर फिलअप करना चाहते हो चॉइस तो उससे पार्टिकुलर इंस्टीट्यूट की होगी गाइज। और यहाँ पर है एडिट योर फील्ड चॉइसेस, यहाँ से आप अपने फील्ड चॉइसेस को एडिट कर सकते हो गाइज। और यहाँ पर आप देख सकते हो कोर्स वाइज फिल्टर है, तो आप यहाँ पे कोर्स को सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से लाइक एम बी बी एस को आपने सेलेक्ट किया तो यहाँ पर जितने भी कोर्सेज हैं वो सारे एम बी बी एस के आ गए गाइज। तो अब मान ली मान लीजिए कि आपको जो है या फिल्टर किया, आप अगर फिल्टर नहीं करना चाहते हो तो यानी आपको सारा चॉइसेस शो करे। टोटल चॉइसेस आपके पास जो है वो ट्वेंटी टू ही है गाइस। तो आपको मान लीजिए कुछ भी ऐड करना है, लाइक आपको M B B S add करना है कोई पर्टिकुलर कॉलेज का, लाइक आपको I G I M S Patna का M B B S add करना है, तो आप इससे ऐड पर क्लिक किया तो देखिए ये जो है आपकी चॉइस यहाँ पर फिल होने लगी है। ये आपकी सीरियल नंबर है और ये इंस्टीट्यूट नेम है, ये कोर्स नेम है एम बी बी एस। आप इसे डिलीट कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके, आप इसे अप डाउन कर सकते हैं। ये तो सबसे अभी ऊपर में ही है, आप इसे डाउन कर सकते हैं जब कोई दूसरा नीचे आएगा तो उसके भी। लाइक आपको कोई इसके बाद कॉलेज सेलेक्ट करना है, लाइक ओके मैं कोई भी कॉलेज यहाँ से सेलेक्ट करके दिखाता हूँ, लाइक ये डी एम सी कॉलेज मैं सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से। तो गाइस देखिए यहाँ पे डी एम सी कॉलेज आ गई है। ओके, तो इसी तरह आप जो है चॉइस को क्या कर सकते हो, फिल अप कर सकते हो। लाइक अगर आपको इसे ऊपर करना है गाइस डी एम सी को, तो इस पर अप वाले पे क्लिक करोगे आप, देखिए तो डी एम सी ये वाली जो है ऊपर आ गई और आई जी I am S जो है नीचे आ गई गाइस। तो इसी तरह आपको चॉइस फिलअप करना है, एकदम वाइजली फिल करना गाइस और अच्छे से चॉइस को फिल करना। चॉइस फिल करने के बाद आप सेव चॉइस कर सकते हो, जिससे कि चॉइस सेव हो जाएगी गाइस। ओके, और जब फाइनली आपकी चॉइस फिलअप हो जाएगी तो आप जो ये विंडो है इस विंडो को क्लोज़ कर सकते हो। इस विंडो को यहाँ से आप ये वाली जो विंडो है इसे आप क्लोज कर सकते हो guys. So guys I think जिनको भी डाउट होगा चॉइस फिल करने में आपकी वो डाउट क्लियर हो गई होगी गाइज। तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप मिस नहीं कर पाएँ। Thank you so much, thanks for watching.